सभी के लिए मंगल कामना के साथ मैं Krishnagopal Pandey आपका स्वागत करता हूँ। आज का विषय है रोहिणी तपन काल क्या होता है, rohini galan किसे कहते हैं और nautapa क्या होता है। सूर्य बारह राशियों में भ्रमण करता है और प्रत्येक राशि में लगभग एक महीने तक रहता है और एक महीने के बाद दूसरी राशि में गमन करता है। उसी प्रकार सूर्य एक नक्षत्र में लगभग तेरह दिन तक रहता है और फिर दूसरे नक्षत्र में चला जाता है। जब सूर्य कृतिका नक्षत्र को छोड़कर रोहिणी नक्षत्र में चला जाता है, उस समय से ही रोहिणी तपन काल प्रारंभ हो जाता है। यह रोहिणी तपन काल सूर्य के रोहिणी नक्षत्र को छोड़कर मृगशिरा नक्षत्र में प्रवेश करने के साथ ही समाप्त हो जाता है। इस प्रकार रोहिणी नक्षत्र में सूर्य के रहने की लगभग तेरह दिन की अवधि रोहिणी तपन काल कहलाती है। इस तेरह दिन की अवधि में से शुरू के नौ दिन तक सूर्य की गर्मी बहुत तेज पड़ती है, क्योंकि इस दौरान सूर्य की किरणें सीधी धरती पर पड़ती हैं, जिससे प्रचंड गर्मी का अनुभव होता है। इसलिए इन नौ दिनों को नौतपा कहा जाता है। यदि नौतपा के सभी नौ दिन पूरे तपें, यानी इस अवधि में पूरी गर्मी पड़े, तो यह अच्छी वर्षा का संकेत होता है। यदि इस अवधि में वर्षा हो जाए तो इसे रोहिणी का गलना कहा जाता है। रोहिणी के गलन को कम वर्षा का संकेत माना जाता है। यदि आप इसके बारे में पढ़ना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में पढ़ सकते हैं।